आज का पाठ है कविवर नागार्जुन जी की कविता फसल। फसल कविता के सरल अर्थ व्याख्या के साथ मैं हूं सोहन लाल शर्मा। सबसे पहले कविता के बारे में जानते हैं। नागार्जुन जी ने इस कविता में बताया है कि फसल क्या है और उसे पैदा करने में किन किन तत्वों का योगदान होता है। कविता यह भी रेखांकित करती है कि प्रकृति और मनुष्य के सहयोग से ही सृजन संभव है। यह कविता हमें उपभोक्ता संस्कृति के दौर में कृषि संस्कृति के निकट ले जाती है। उपभोक्ता संस्कृति जिसे हम बाजार की संस्कृति कह सकते हैं, बाजार का जो आकर्षण है, जिसमें हमें ये नहीं पता, हमारे बच्चों को ये नहीं पता कि जो चीज़ें हम काम में लेते हैं, जो अन्न हम काम में लेते हैं, वो कैसे उपजता है। तो ये उपभोक्ता संस्कृति के कारण है। तो उन्हें ये बताने के लिए कि कैसे अन्न उपजता है, कैसे फसल होती है, उस फसल को पैदा करने में किन किन लोगों का योगदान रहता है, ये सारा ज्ञान, ये सारी बातें इस कविता के माध्यम से बच्चे आसानी से समझ पाएंगे। तो कहने का अर्थ कि यह कविता उपभोक्ता संस्कृति के दौर में भी हमें कृषि संस्कृति को के बारे में बताती है, कि निकट ले जाती है। भावार्थ की ओर बढ़ने से पहले आपसे ये अनुरोध है कि कृपया चैनल को सब्सक्राइब, लाइक व शेयर करना न भूलें। तो पेश है कविता फसल। फसल क्या है? तो कविवर नागार्जुन कहते हैं कि एक के नहीं, दो के नहीं, ढेर सारी नदियों के पानी का जादू है। जो फसल हमें अन्न देती है, धन धान्य देती है, हमारी भूख को शांति तृप्ति देती है, उसे तैयार करने में, पनपने में, बड़ा होने में एक या दो नदियों का ही नहीं बल्कि ढेर सारी नदियों का योगदान है। जो फसल हम काम में लेते हैं वह उन असंख्य नदियों के अमृत जैसे पानी का प्रभाव है। इस कथन का दूसरा पहलू ये भी है कि जब असंख्य नदियों का जल भाप में बदलता है, बादल बनता है और वे बादल दुनिया जहान में बरसते हैं, अन्न उपजाते हैं, फसलें लहलहाते हैं, तो वह पानी उस बादल का नहीं बल्कि उन असंख्य नदियों का जल है। उन ढेर सारी नदियों के पानी का जादुई असर है ये फसल। एक के नहीं, दो के नहीं, लाख लाख कोटि कोटि हाथों के स्पर्श की महिमा। कवि कहते हैं, कि एक के नहीं, दो के नहीं, बल्कि लाख लाख कोटि कोटि यानी करोड़ों करोड़ों हाथों के स्पर्श की, छुअन की गरिमा है फसल। कोटि का अर्थ करोड़ों और स्पर्श का अर्थ छुअन। कवि कहते हैं कि ये जो फसल है ये साधारण नहीं है। इसे तैयार करने में, बड़ा करने में, उपजाने में एक दो लोगों का योगदान नहीं है, बल्कि लाखों करोड़ों हाथ लगे हैं, तब ये फसल तैयार हुई है। ये लाखों करोड़ों हाथ किनके हैं? ये हाथ किसानों के हैं, जिन्होंने सर्दी, गर्मी, वर्षा सब कुछ सहन कर पसीना बहाया, मेहनत की। ये उनकी मेहनत कश हाथों की गरिमा है। कोटि कोटि किसानों की मेहनत का प्रतिफल है ये फसल। आगे कविवर कहते हैं कि एक की नहीं, दो की नहीं, हजार हजार खेतों की मिट्टी का गुणधर्म। कविवर कहते हैं कि फसल एक दो खेतों की नहीं, बल्कि हजारों खेतों की मिट्टी का गुणधर्म है। अर्थात हजारों की मिट्टी के, हजारों खेतों की मिट्टी के खनिज तत्व, पोषक तत्व, उसका स्वाद, स्वभाव और प्रभाव को लेकर ये फसल बढ़ती है, बड़ी होती है। इसमें कितने ही खेतों का स्वाद और स्वभाव, प्रभाव मिला हुआ है। फसल क्या है? यह कवि का प्रश्न है कि आखिर ये लहलहाती, जीवन को हर्षाती फसल है क्या? जवाब में कहते हैं कि और तो कुछ नहीं है वह, नदियों के पानी का जादू है वह। ये नदियां और कुछ नहीं, ये फसलें और कुछ नहीं, नदियों के पानी से सिंचित होकर फली फूली हैं, पुष्ट हुई हैं। नदियों का पानी न मिला होता तो ये फसलें न लहलहाती, इनको प्राण शक्ति नहीं मिलती। और तो कुछ नहीं है, बल्कि ये तो नदियों के पानी का जादुई असर है। फिर कवि वह कहते हैं कि हाथों के स्पर्श की महिमा, ये फसलें किसानों के हाथों की मेहनत का नतीजा है। किसानों ने बीज बोए, पानी दिया, रखवाली की, खाद दी, बच्चे की तरह पाला, तब ये फसल तैयार हुई। ये उन असंख्य कृषकों के हाथों की छुअन की महिमा समेटे हैं। ये श्रम का जीवंत प्रतिफल है।
आगे कवि कहते हैं कि भूरी, काली, संदली मिट्टी का गुण धर्म है। इस फसल को कहीं भूरी मिट्टी ने उपजाया, कहीं काली मिट्टी ने, तो कहीं संदली मिट्टी ने। हर मिट्टी का रंग अलग, हर मिट्टी का ढंग अलग, हर मिट्टी के अपने पोषक तत्व, हर मिट्टी का अपना स्वाद। ये फसल इन सब के गुण धर्मों को लेकर बड़ी हुई है, उपजी हुई है। अगली पंक्ति कि रूपांतर है सूरज की किरणों का। कवि कहते हैं कि ये फसल सूरज की किरणों का बदला हुआ रूप है। रूपांतर यानी बदला हुआ रूप। हम जानते हैं कि पौधे सूरज की रोशनी में, उनकी किरणों की उपस्थिति में अपना भोजन बनाते हैं। जिस तरह पेड़ पौधों को उनके लिए पानी और मिट्टी ज़रूरी है, वैसे ही सूरज की रोशनी, उसकी ऊष्मा, उसका ताप भी उतना ही आवश्यक है। दूसरे शब्दों में कहें तो सूरज की किरणें रूप बदलकर फसल का आकार ले लेती है। और अंतिम पंक्ति में कविवर कहते हैं कि सिमटा हुआ संकोच है हवा की थिरकन का। फसल के लिए हवा का संकुचन है, फसल जो है वो हवा का संकुचन है। फसल ने हवा से थिरकन पाकर थिरक रही है, नाच रही है। हवा का जो प्राण तत्व है, जिसे हम ऑक्सीजन कहते हैं, वह पाकर हवाएं लहलहा रही हैं। हवा भी फसल के लिए उतनी ही आवश्यक है। अगर हम इस पूरी कविता का भावार्थ देखें तो वो ये है कि फसल जल, मिट्टी, धूप, वायु, इन सब का योगदान है। प्रकृति के इन तत्वों के अलावा फसल को उगाने के लिए मनुष्य की जो श्रम शक्ति है, मेहनत है, वो भी उतनी ही महत्व रखती है। तो ये थी कविता फसल। ऐसे ही उपयोगी वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। आज के लिए इतना ही। नमस्कार।